अज़ का मारे वीडियो का टॉपिक है मिट्सुबीशी डी सेवन हंडेड ड्राइव में मल्टि स्पिड सेटिंग किस तरह की जाती है आज के सोड़ी में हम सीखने वाले हैं मल्टि स्पिड सेटिंग के लिए हमें कौन कौन से पेरामिटर सेट करना होते हैं किस तरह का कनेक्शन करना होता है सब कुछ आज के सोड़ी में हम देखने वाले हैं जैसे कि हम जानते हैं जो मिट्सुबिश ड्राइव होती हैं उससे हम किसी भी मोटर को तीन स्पिड में रन कर सकते हैं एक होती है high speed, एक होती है mid speed और एक होती है low speed तो इसके लिए कौन सा parameter set करना होगा, किस तरह का connection करना होगा सब कुछ आज के studio में हम देखने वाले है तो वीडियो को last तक जरूर वाच कीजिए एम इसमें जो multi speed setting होती है उसे हम दो तरह से देखने वाले है पहली तरह से देखने के लिए हम क्या करेंगे हमारी जो motor है उसे हम start stop करने के लिए एक selector switch लगाएगे और एक selector switch जनरली हम लगाएगे low, meet और high जो भी speed की requirement हो उस तरह से हम कर सकते है that means start stop के लिए एक selector switch लगेगा और दूसरा तरह का जो connection होगा उसमें हम क्या करेंगे हमारी जो dry होगी motor होगी उसे इस run button से start करेंगे और इस stop button से stop करेंगे जनरली दो तरह से इसका connection हम सीखने वाले है तो चलिए connection सीखने से पहले इसके कुछ terminals हम दमज़ लेते हैं इस तरह का हमें connection करना होगा क्या करेंगे इसमें क्या होता है source and sink के दो चीज़े होती है यदि आप देख सकते हैं यहां पर black terminal अभी हमने source पर connect करके रखा है देट मिंस हम जो controlling करने वाले है वह 24V से करने वाले है देट मिंस जो PC terminal होता ही plus 24V होता जो drive से हमें मिलता है और SD होता है जो 0V होता है यदि हम sink के में हमरे drive की controlling करते हैं यदि इस connector को निकालके हम यहां पर sink के में connect करते हैं तो हमारी जो drive की controlling होगी वह 0V से होगी बट अभी हम source में कर रहे हैं इसलिए हम PC से यूज़ करने वाले है चलिए हम इसके वो terminal समाझ लेते हैं PC क्या है 24V SD 0V है STF क्या है forward rotation के लिए है STR क्या है reverse rotation के लिए है इसके लावा RH क्या है high speed है RM क्या है medium speed है और RL क्या है low speed के terminal है इसके लावा 25 and 10 जो terminal से potentiometer के लिए है इसको हम अभी यूज़ करने वाले नहीं है वैसे तो Mitsubishi drive के कौन-कौन से पेरामिटर सेट होते हैं किस तरह किसमें two wire wiring की जाती है three wire wiring की जाती है सभी को पर वीडियो बनाएं यह आप वहाँ देखना चाहते तो देख सकते हैं आज के सुड़े हम just multi-speed motor की setting के बारे में बात करने वाले है चलिए इसके setting का connection देखने से पहले हम इसके पास हमारे पास एक manual है इस manual में इसके terminal connection समझ लेते हैं चलिए manual में पहले है इसके parameter हम समझ लेते हैं तो जो चार नंबर जो इसका parameter होता है 4, 5, 6 नंबर 456 यह इसके multi-speed के लिए होता है जो 4 नमबर का parameter होता है वो होता है high speed हम इस high जो 4 नमबर का parameter होता है उसमें जितनी हमें high speed चाहिए होती है उतनी हम इसमें set कर सकते है जो 5 नमबर parameter होता है वो होता है middle speed that means medium speed जितनी speed हम set करना चाहते है वो set कर सकते है और 6 नमबर जो parameter होता है वो low speed का होता है जर्णेरली जो high speed होती हमें जर्णेरिंगे 50 ए 60 तक set करते हैं जर्णेर्ट यहाँ पर हम अज की सर्टोय में 50 सेट परने वाले हैं जो medium speed है यहाँ पर 30 सेट करने वाले हैं 30 सेट करने 30 सेट करने वाले और जो लो स्पीड ही यहां पर हम 10 अज़ेंग प्राक्टिकली से रन करके भी देखने वाले हैं तो 45 एंड 6 जो टर्मिनल होते हैं वह इसके होते हैं मल्टी स्पीट के लिए होते हैं इसके बाद अगला जो परामिटर होता है वो होता है 79 परामिटर जो की होता है operation mode selection हम हमारी जो drive उसे किस mode में run करने वाले है जो काफी important parameter होता है 79 टर्मिनल जो parameter होता है उसे हम देख लेते है जनरली जो operation mode selection होता है इसमें 0 टू लेकर 7 तक की value दी गई होती है सभी का लग-लग अपना function होता है फिर भ ी संपरी जो होता है इससे हमारी 8 और manual में control यहीं जलती है और इसका अलावा यदि यह यही पुश बटन लगा कर यहीं कर पाएगए यहीं से रन से start stop कर पाएगे यह इसके speed होगी इस pod से कम ज़्यदा कर पाएगे generally इसमें हम वन set करेगे तो one set करने के बार हम start stop यहाँ से कर पाएगे और इसके speed यहाँ से कम ज़्यदा कर सकते है यदि हम इसमें two set करते हैं आटो mode में चली जाएगे आटोर मोड में जाने के बार हम हमारी जो drive होगे से start stop करने के लिए generally push button के requirement होगी इसके लिए हमें PC और ASTF में connection करना होता है और speed के लिए हम generally pod connect करना होता है यदि हम इसमें 2 set करते हैं तो 2 set करने की condition हमारी drive को start stop के लिए push button के requirement होगी और speed control के लिए 2510 में potentiometer का connection करना होगा यह तो basic था अब तीसरा number यदि हम इसमें 3 set करते हैं जो कि हम set करके देखने वाले है यदि हम इसमें 3 set करते हैं तो हमारी drive के start stop के लिए हमें PC और ASTF ASTR को use करना होगा इसका अलावा push button connect करना होगा इसका अलावा यदि हमारी drive के speed है वह हम इसे जो potentiometer दिया गया है यहां पर जो दिया गया है इसी से speed इसकी कम ज़्यादा कर सकते हैं यह connection हम देखने वाले है 3 set करकर और 4 यदि हम set करते हैं तो 4 set करने की condition हमारी drive होगी वह run start stop यहां से होगी इसकी … इसकी speed हमें start कम जादा करने के लिए external push potentiometer connects करना होगा तो generally यह था basic हमे जनरली इसमें 3 set करके देखने वाले है और 4 set करके देखने वाले है 3 set करने की condition में यहाँ पर हमें इसमें push button के connection करना होगा जहाँ पर हम selector switch यूज करेगे एवाम इसके अलावा हम एक और general selector switch यूज करेगे जो कि हम low mid high के लिए यूज करने वाले है चलिए हम practically इसका connection देख लेते हैं किस तरह का connection किया जाएगा उसके बाद हम समझते है practically करकर देख लेते है चलिए हमारा connection हो गया है connection किस तरह किया है वो भी हम समझने वाले है बट इस connection से हम हमारी जो driver से start stop करने के लिए push button का use करने वाले है multi speed जो 3 wire है वो हमने connect किये है इसके लिए हमने एक selector switch अलग से connect किया है इसमें हमने PC का जो 24 volt wire आता है उसे ही यहाँ पर connect किया है और उसी का output में हम एक एक बार 3 speed के wire को connect करके देखने वाले है उससे पहले हमने कौन-कौन से parameter set करना होके यह देख लेते है एक number जो speed का होता है उसमें हमने 50 set किया है जो 4 number होता है यह हाई speed होता है यहाँ पर हमने 50 Hz of frequency state की है जो 5 number parameter होती है यहाँ पर हमने 30 Hz of set की है और 6 number में हमने generally 10 Hz of frequency state की है जोको low speed होती है चलिए अब इसके बाद जो important parameter होता है वो होता है mod selection, operation, mode selection यहाँ पर हमने 3 set किया है तीन सेट करने पर जिससे कि हमने देखा था कि यदि हम यहाँ पर तीन सेट करते तो हमारी जो drive start, desktop, push button से होगी और generally हम यहाँ पर तीन स्पीट के जो wire लगाया है उसके लिए हमने एक selector switch अलग से लगाया है वैसे तो तीन selector switch लगाना चाहिए तीन स्पीट के लिए बट हम समझने के लिए एक इस selector switch से समझ लेके किस तरह connection किया जाएगा generally हमें तीन selector switch लगाना होते तो जो PC का wire है तीनो selector switch में common करके एक एक जो इनके output के wire आए है उसे वहाँ पर connect कर देते चलिए इस बाद इससे देख लेते है किस तरह यह work कर रहा है आए जस्ट हम समझने के लिए कर रहे है देखिए चलिए पहले हम इस selector switch को on कर लेते है that means हमारी drive on condition में आ जाएगी देखिए light run के command आ गई है और हमारी drive 50 hertz जो हमने एक number में set किया है full speed में run कर रही है अभी हमने कोई भी multi speed wire correct नहीं किया है जो दूसरा selector switch है वो हम multi speed के लिए use करने वाले है तो हम एक एक बार यहाँ पर touch करके रहने वाले है हमारी drive के speed कम ज़्यादा हो रही है या नहीं तो हम एक एक बार यहाँ पर touch करके देख लेते हैं हमारी यहाँ पर touch किया है यह हमने touch किया है low speed wire तो low speed में generally 10 Hz पर हमारी manager कर रही है अब हम एक बार मीडल स्पीड को touch करके देख लेते हैं तो हमारी Type 30 Hz पर रुभ कर रही है या नहीं डेख लेते है देखिए हमारी driver यहाँ पर धटी हट्स पर रन start कर रही है अब यदि हम यहाँ पे 4 set करते हैं 79 parameter में यही हम 4 set करते हैं 4 set करने की condition में हमें start डिश्टॉप के लिए से अलग से selector switch नहीं लगाना होगा generally हम उसी में connection कर सकते हैं देखिए पहले यहाँ पे हमने 4 लगा दिया अब यहाँ पे हमें selector switch की ज़रूरत नहीं है हमारी drive को start stop करने के लिए तो हम इसके connection निकाल लेते हैं generally PC से एक wire जाएगा जो के एक selector switch में चला जाएगा यदि हम 3 speed connect करने वाले तो 3 selector switch में PC के wire incoming में चला जाएगा बट हमने PC से एक selector switch का wire लिया है और यहीं पर हमें 3 wire को touch करके देखने वाले जनरली यहाँ पर 4 set करने पर हमारी drive होगी वह run बटन से start होगी और stop बटन से stop होगी देखिए PC का एक wire हमने selector switch में लेकर आ गये है यहीं से हम एक एक बार 3 speed को touch करके देख लेते हैं हमारी drive रन कर रही है यह नहीं यहीं यहां पर देख सकते हैं 30 Hz पर हमारी drive रन कर रही है और जो high speed है इसके लिए 50 Hz पर रन करना चाहिए 50 Hz में रन कर रही है यहीं आप 3 स्पीट चाहते हैं तो 3 से लेक्टर switch कनेक्ट कर देजिए आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो कैसा लगा कमेंट से जरूर बताएं और इसके बाद भी इस टॉपिक से कोई doubts रहे गया हो तो कमेंट से बॉक्स में जरूर पूछे हम पूरी कोशिश करेगा उसका जवाब दे सके और यह connection हमने आपको उपर drawing भी नजर आ रही होगे तो drawing में देख लीजिए आपका सारे doubts clear हो जाएगे तो इसके बाद भी कोई doubts रहा हो तो कमेंट से बॉक्स में जरूर पूछिए तो आज के लिए इतना ही thanks friends